दोस्तों, अगर आपने किसी को udharPaisaDiya और फिर यहाँ पर आपके पास प्रूफ है, आपके पास यहाँ पर उसका कॉल रिकॉर्डिंग है, जिस कॉल रिकॉर्डिंग में वह व्यक्ति एक्सेप्ट कर रहा है कि वह आपसे पैसा लिया है और आपको वह संतावना देता है कि वह कुछ दिनों में आपका पैसा आपको वापस लौटा देगा, लेकिन यहाँ पर आपके पास प्रूफ है, लेकिन अब आपको यहाँ पर महसूस हो रहा है कि उसके नीयत में खोट आ गई है, अब वह पैसा नहीं लौटाएगा। जी हाँ, यहाँ पर यही होता है। जी हाँ, हमारे भारत में अधिकतर रिश्ता उस वक्त टूट जाता है जब आप अपना ही पैसा किसी को उधार देते हैं। पहले वह व्यक्ति आपसे रिक्वेस्ट करता है और फिर बाद में आप ही अपना पैसा उससे मांगने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं और उस वक्त रिश्ता खराब हो जाता है। तो यहाँ पर आपको किसी को भी उधार पैसा देना चाहिए तो आपको सोच समझ कर देना चाहिए। और यहाँ पर आपके पास कॉल रिकॉर्डिंग है, सबूत है, फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा है कि आप क्या करें। आप यहाँ पर पुलिस से भी कंप्लेन कर रहे हैं, फिर भी कुछ नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को यही बताने वाला हूँ कि अगर आपने किसी को udharPaisaDiya और यहाँ पर आपके पास प्रूफ है, आपके पास कॉल रिकॉर्डिंग है, तो फिर आप कैसे उसके ऊपर केस दर्ज करवा सकते हैं और आप अपने पैसों का रिकवरी कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूँ तो फिर आप लोगों को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले अगर आपके पास कोई भी कॉल रिकॉर्डिंग है, वीडियो रिकॉर्डिंग है, तो फिर आपको उसमें किसी भी तरह का एडिटिंग नहीं करना चाहिए। जो ओरिजिनल फॉर्म में है आप वैसे उसे रहने दें और यहाँ पर आप उसका बैकअप जरूर रखें। अगर फ़ोन से डिलीट हो जाए तो आपको चाहिए कि आप पेन ड्राइव में उसे रख लें, मतलब कि दो तीन जगह पर होना चाहिए। तो आप पहले यह काम कर लें, उसके बाद आपको पुलिस थाने में जाना है। यहाँ पर आपके साथ ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हुआ है, आपने विश्वास में पैसा दिया और यहाँ पर उसने आपका विश्वास तोड़ा है। यहाँ आपके साथ ठगी एक तरह से वह किया है, आपको बेवकूफ़ बनाया है, आपके साथ चार सौ बीसी किया है। तो यहाँ पर आप एफ आई आर भी दर्ज करवा सकते हैं और, और यहाँ पर पुलिस को आपके साथ इंगेज होना होगा, एफ आई आर को दर्ज करना होगा। और अगर पुलिस एफ आई आर दर्ज नहीं करती है तो आप यहाँ पर एस पी के पास भी जा सकते हैं। आप यहाँ पर जब थाने में जाते हैं और मौखिक रूप से अपनी बातों को बताते हैं, अगर वे नहीं सुनते हैं, आप बताते हैं कि रिकॉर्डिंग भी है, फिर भी वे नहीं सुनते हैं, तो आपको चाहिए कि आप उसी थाने में अपने एप्लीकेशन को लिख कर रजिस्टर स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज दें, ताकि यहाँ पर प्रूफ रहे कि आपने थाने में कंप्लेन किया। जहाँ पर रिकॉर्डिंग है आप सी डी फॉर्म में वह भी थाने में एप्लीकेशन के साथ भेज सकते हैं। फिर भी अगर थाना स्तर से कोई भी एक्शन नहीं लिया जाता है तो फिर आप जिले के एसपी के पास भी जा सकते हैं। लेकिन अगर एसपी साहब भी कुछ नहीं करते हैं, लेकिन दोस्तों अगर आप एसपी साहब के पास जाएंगे तो नाइन्टी परसेंट चांस है कि आपका एफ आई आर दर्ज हो जाएगा। फिर भी अगर एफ आई आर दर्ज नहीं होता है तो आपको किसी वकील साहब से मिलना है, उनसे राय मशवरा लेना है, उनको सारी बात बतानी है। आप यहाँ पर उसे पैसा दिए थे, यहाँ पर अगर आपने अकाउंट में उसे पैसा दिया तो यहाँ पर उसका रिसिप्ट होगा, एन ई एफ टी किए होंगे तो उसका यू टी आर नंबर होगा और यहाँ पर आपके पास रिकॉर्डिंग है ही, आप उन्हें सारी बात बताएं। फिर आपका वकील साहब आपके बिहाफ में कोर्ट में यहाँ पर केस फाइल करेंगे और जब कोर्ट में केस फाइल हो जाएगा तो यहाँ पर एफ आई आर भी उसके ऊपर दर्ज होगा, उसे कोर्ट में भी जाना होगा और यहाँ पर आपका पैसा उससे वापस लौटाना होगा। और अगर वह नहीं लौटाएगा तो यहाँ पर उसकी कुर्की जब्ती तक हो सकती है। जी हाँ, उसका प्रॉपर्टी नीलाम करके कोर्ट आपका पैसा दिलाएगी। लेकिन यहाँ पर यह ज़रूरी है कि आपके पास सबूत हो और आपने अकाउंट में पैसा दिया है, आपके पास प्रूफ है या फिर कोई एग्रीमेंट है, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपका पैसा आसानी से यहाँ पर रिकवरी हो जाएगा।
तो यहाँ पर आप किसी को पैसा दें तो आप एग्रीमेंट ज़रूर बनवाएं, एग्रीमेंट प्रॉपर तरीके से बनवाएं, आप किसी वकील से बनवाएं, आप किसी फोटोकॉपी की दुकान पर जाकर एग्रीमेंट नहीं बनवाएं और उस पर जो विटनेस का सिग्नेचर दो करवाएं, वह विटनेस न्यूट्रल होना चाहिए ताकि कल को कोई भी इशू हो तो वह विटनेस आपके फेवर में यहाँ पर गवाही दे। और यहाँ पर अगर आप एग्रीमेंट को रजिस्ट्री ऑफिस में रजिस्टर करा लेते हैं तो यहाँ पर अच्छा रहेगा। और यहाँ पर आप उसे पैसा दें तो कैश में ना दें, आप उसे अकाउंट में दें और यहाँ पर पेमेंट का जो भी डिटेल है उसका जिक्र एग्रीमेंट में ज़रूर करें। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूजर नेम है pritesh1584, आप वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें। और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदार में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।